हेलो फ्रेंड्स माइनेम इस अभाय कुमार दोस्तो आज हमारे बीच में एक बहुत ही खास महमान आज आए हैं अपनी बात रखने के लिए आपको पता है कि 10 दिसंबर के रोज पूरी दुनिया में जहां पर भी लोगपंत्र है जहां पर भी जुम्हूरियत है वहाँ पर उस 10 दिसंबर को उसको Human Rights Day यानि मनावाधिकार दिवस के तोर पर मनाया जाता है इसको हम उर्दु में कहते हैं कि इनसानी हुकूप का यह दिन है और क्यों मनाया जाता है क्योंकि 1948 में इवन जो है उसकी General Assembly जो है उसने एक documents को adopt किया और वहाँ पर कहा गया कि इनसा हिनिस्तान जो है चाहे उसका रंग कुछ और हो चाहे उसका मधev कुछ और हो चाहे जात बिरादरी में हो कहीं पर भी हो या फीर मर्द हो या औरत हो चाहे उसकी nationality कुछ भी हो चाहे हो किसी मुल्क या कौम का हो सब को बराबर के हुकूप मिले हुए है लेकिन हमारा मुल्क जो प्यारा हिंदुस्तान है इसमें आप देख रहे हैं कि गुज़स्ता 6 या 7 या 8 सालों में जो इंसानी हुकूप की जो पामाली है जो मनावधिकार जो है उस पे एक के बाद एक हमला किया जा रहा है जहां तक अखबार और मीडिया में है ज़्यादा तर खबरे जो हैं वो यह आती है कि इसमें मुसल्मान संपरदाए के उपर हमला हो रहा है यह बात बिलकुल 100% सही है लेकिन इसके साथ साथ हमारे जो मजदूर भाई है जो किसान भाई है उन पे भी हमला है जो अन पिछड़ी जातिया है उसके उपर भी हमला है दलित और आदिवासी तमाज के उपर भी हमला है और जो दीगर religious minorities हैं जैसे Christian community हैं जो इसाई है भारत के उनके उपर भी हमला है और दोस्तों इस देश में इसाई बहुत हजारों साल से यहां पे रह रहे हैं अंग्रेजों के आने से पहले भी उनकी यहां पे तारीख है तो उन समुदाय के बारे में क्या हो रहा है ये भी जानना बहुत जरूरी है और हमारे बीच में डॉक्टर जॉन दयाल सहाब तर्शिप लाएं हैं जॉन दयाल सहाब किसी तारूफ के महताज नहीं है ये बहुत सालों से कई दहाईयों से एक जाने माने पत्रकार सहाफी जर् हमाये बहुत सारी किताबों के राइटर्स हैं मसनिफ हैं और ये हीमो राइट्स एक्टिबिस्ट हैं अगर हिंदुस्तान में चंद उन लोगों की एक का नाम लिया जाएगा जो हमेशा महकूम तपकात और वंची तपकात के अधिकारों के लिए लड़े हुए हैं उन में डॉक्टर जॉन दयाल का नाम आएगा और जॉन दयाल मजभग की जो दूरियां हैं उसको खत्म करने की कोशिज करते हैं और नागरीक्ता सिटिजन्सिप के आधार पर भारत में सबको बराबर के हुकूक मिले इसके लिए वो काम करते हैं तो बहुत बिजी सीडियूल है ज लेकिन कल मैंने उनसे गुजारिश की थी कि भारत में जो हुमन राइट्स का जो मामला है इस पे बात करना बहुत ही जरूरी है इन्होंने मेरे जैसे एक छोटे से रिसर्च स्कॉलर या छोटे से जनलिस्स से बात करने के लिए इन्होंने अपनी रजामंदी जाहिर की और इसलिए मैं आप लोगों की तरफ से और अपनी तरफ से इनका इस्तक्बाल करता हूं सर अभिनंदन करता हूं सर जोन देयाल साहब पहला सवाली है कि जब वंची तबका और हीमन राइट्स की बात की जाती है तो क्या आपके दिल में कैसी कैसी तस्वीरे आती है आप जरा ह हमारे दोस्तों को पता ही जी पहले तो आप सब लोगो नमस्कार तस्लीम क्योंकि आज के जमाने में बात करने का मौका मिल जाए सबसे बड़े गानिमत तो वो है चुपी साधी गई है सब जगा आदमी के जुबां काट ली गई है आदमी के होट सीदे गए है अगबार खर पर अंकुष है तो यहां पर छोटी छोटी मौके जो मिलते हैं बोलने के अपनी बात रखने के सवालों के जवाब देने के उन दोस्तों तक जाने के लिए जिन को गुम्रा करने के लिए बड़े बड़े लोग तैयार है मैं आपका शुक्रिया आता करता हूँ आपने इस म बताई ही यूमन राइट्स दे था इनसान के हकोक जिन हकोकों के साथ वह जमी पर पैदा होता है एक तरीके से मैं जब यह हकोक दुनिया ने कबूल किये उस तारीक के बहुत पहले की पैदाश हूँ मगर मैं हकोकों से ज्यादा मुज़र नहीं हूँ ना यह देश ना यह हुकों से बढ़ी है क्योंकि जब से इनसान है उसके हकुकरे जिदगी के काने की हवा रोशनी सांस लेने की इज्जत की इज्जत इज़त जैसे हिंदुसान में कहा जाता है बहुत बड़ी चीज़ है इज़त सड़ी के सोगना बिना कपड़ों के गरीबी में ठंड में बिना नौकड़ी के सड़क पर निकलना भूके पेट बीवी बच्चे बोरी बिस्तरा बांद के एक तरफ जा रहे हैं लाशों के धेर जिन्दीगी और मौत में आदमी के वारत के इंसान के हकोग का जो हनन हो रहा है उसके सामने देखते वे किसी जमात की तोहीन हो रही हो किसी जमात के हकोग चिल रहे हो किसी जमात के जवान जेलों में भर जा रहे हो एक तरीक से देखा जाए तो कम पढ़ जाता है चोटा प बड़ी तदात में जिसके हकोग कुछले गए हैं मगर क्योंकि वो अपकोग जो कुछले गए हैं गरीबी से लॉकडाउन से लॉक आउट से किसानों की मजबूरी से वो एक तरीके से सबों को बराबर की हांक रहे हैं सिर्फ गरीबी को एक बराबरी देख करें उसमें कुस्ता हिंदू, मुसल्मान, सीख, हिसाई, पुद्दिस्ट नहीं दिखा जा रहे हैं मगर जब महौल में किसी की उस चीज़ को जो उसके पैदा होने के बाद उसके पास आई है जिसका उससे कोई पैदा होने में उसने मांगी नहीं थी कि मैं बना मांगता हूं मुसल्मा और धिर्ट चल tow जाता है उसके उपर एक और कड़ी आ जाती है एक और सता बन जाती है जिसके उपर हम कह सकते हैं कि ये जो हो रहा है ये किस कुडमक्स की दिमाग की इजाद है इसके पीछे क्या वजा हो सकती है क्या राज़िती क्या पॉलिटिक्स हो सकता है किसका इससे फाइदा हो रहा है क्यों किसी को कोई कुछ अला मांता है ये जब ये स सवाल आने लगते हैं तब human rights की जो एक dimension आ जाती है उसको हमको सोचना पड़ेगा क्योंकि जब हम उसको सोचेंगे तब उसको हमारे को उससे लड़ने की कुवत आएगी आवाज देने की कुवत आएगी कि यह सरफ मेरे उपर नहीं है आज शैद मेरे उपर हो कालाब के उपर हो और उस जो महौल बनता है उसके अंदर मैं सोचने की कोशिश करता हूँ उसी के महौल के अंदर 10 दिसंबर हो या 6 दिसंबर हो या 30 जनवरी हो अभी आने वाली है अगले महीने 30 जनवरी को जानते हैं आप क्या वादर गांदी मात्मा की गोड़ी मात्या की यह सरफों के जो कड़ी है जो जो जोड़ती जाती है उसको फिर सोचने की एक कोट मिलती है एक नजरिया मिलता है नया चश्मा एक नहीं बिना ही मिलती है आप कह सकते है सर ये साल 2020 जो है उसमें हीमर राइट्स को लेके भारत की बड़ी बदनामी हुई और यहां तक की जो पार्लेमेंट है उन्होंने भी खत लिका नौजवानों को इन्वर्सिटी से उठाया गया उनके उपर बहुत काले कानून लगाएंगे किसान और मजदूरों को उनके हुकूक नहीं मिल रहे हैं लॉकडाउन में क्या हुआ मजदूरों के साथ वो आप देख रहे हैं कलीसा पे जो हमला है जो चर्ट पे जो हमला है वो बंद नहीं हुआ है मुसल्मानों के अंदर में किस तरह से लव जिहाद के उपर पूरा का पूरा है ये ये यलगार है ये तरह का पूरा का पूरा हमला है तो आप जैसे लोग जो सोसाइटीज में बहुत लिबरल वाइस हुआ करते थे जो कि डेमोकरसी जो लोग इक्वालिटीज की बात करते हैं वो लोग कहा है वो लोग क्यों नहीं इसके मुकाबला कर पाना है दो हजार बीस दो हजार उनने से सिर्फ एक चीज में फरक है ये जो सताव बढ़ रहा है सब तबहों के उपर दो हजार तेहरा से बढ़ जब मोदी साहब इलेक्शन के कैम्पेइन में चालू हुए थे अमिर्शार बोदीशा ने जहर फिलाना शुरू किया था बड़ी जोड से दो हजार तेरह से और दो हजार चौरा में जीते जीते तो एकदम फूल अच्छाही गया था तो जार उननीस में मही में अभी आये तो एक तरीके से काली शियाई की बोतल कोईरों ने पिल्कुल ख आते ही लोकडान आया सरकार को मोदी साथ को बाजापा को मौका मिल गया लोगों की जुबान को ताला लगाने के लिए डराओ के लिए जो एक तरीके से कईयों के लिए तो कफन था कईयों के लिए कर्फियू था कईयों के लिए लोकडान था कोविट के इस कफन इस काले की वाइनस का खुद का धंकी घर के अंदर गुसने का चुप रहने की बात टेलिविजन से सरफ वह इस सुनने की बात जो बादशाह सुनाना मांगता हो उसके अंदर जो इन्हों किया उनको आने वाली नसले माफ नहीं करेंगे और विदेशी सरकार क्या कर सकती है चिटी हमें को डाट रहो अगर आपने हमको डाटा तो हम आपसे नहीं खर्देंगे आपके ओपर दुबारा एक तरीके से आपको रोक सकती है इंटर्नेशल आवाजव को भी रोकने की तो यहां पर जो सरकार हैं एक तो इंटर्नेशन आवाज़ हो से ड़ती neighbors मोटी खाल की है इस साओधी अरेविया से कि कोई मेरा क्या बिगार सकता है मैं तो उनके लिए बाजार हूँ अगर मैं बंद हो जाओंगा उनके लोगों की नौक्रे चले जाएगी वहाँ पर कहरा जाएगा वहाँ पर रिबेलन हो जाएगा तो जब ये सोचते हैं सरकार भारत की जब मोदी साब सोचते हैं कि मेरे में ये कुवत है कि मैं लोगों का अपनी लोगों को तो मैंने गला दवा दिया मुह सरब बंद का दिया है मैं विदेशी सरकारों का भी मुह बंद का सकता हूँ तो आप सोचते कि उनकी होसला बुरंदी की हद तक पहुचाती है उसके बाद तो ताड़ब कर सकते हैं उसके बाद तो हम लोग तो सब अधना है चीटी की तरह हमको कल जाएं तो मजद सकते हैं जेल में बढ़ सकते हैं ऐसे महाल में जबकि वायरस का डर अभी गया नहीं है ये किसानों का हौसला है क्योंकि वो पिल्पिला की धूप में काम करते हैं चाहिए चत्ता के बड़ा ट्रैक्टर भी चला रहा हो मगर उसको खेत में ट्रैक्टर चलाना होता है घर में ट्रैक्टर नहीं चला सकता हूँ बड़ा किसानों छोड़ा किसानों बैल के पीछे हो ट्रैक्टर के दूप पर हो कहीं पर वो जमीन पर ट्रैक्टर चलाता है जमीन के सीदेग पर खुदा की दूप से हवा से बाजिश्रे उसी का होसला है कि बिना मास्क के दिल्ली के बार बाउंटरी के ओपर दावा बोल रहा है बाकी लोग डरे वे नहीं आ पारे पुलिस को उसने दे लिए है जहां पर हम हजारों की संक्या में आते थे अब सेंक्ड़ों की क्या बीस भी लोग जवानी हो पारें कहां से आएंगे रास्ते पढ़ के इसे महाल में लेकिन अलेकिन सर हम कितना भी हथियार खरीद ले और हम ह हमारा जो हिंदुस्तान का आईन है उस सब के साथ बराबरी की बात कहता है और आईन हमारा ये भी कहता है कि दुनिया के देशों के साथ हम एक दोस्ती का सुलूप करेंगे और हम डिमोक्रसी को के जो अकदार होंगे उसको हम आगे बढ़ाएंगे तो ये कब तक चलेगा क् आप इसका असर तो ट्रेड में भी पड़ेगा जब आप ट्रेड करने के लिए बाहर के मुल्कों में जाएंगे तो वो कहेंगे कि साहब आपका तो हीमरा राइट्स में आपका जो ग्राफ है काफी नीचे चला जा रहा है और साउथ हेजिया में एक जमाने में हम बहुत फ है कि हम अपने डेमोक्रिटिक अथदार के साथ दुनिया के साथ दोस्ती करें लेकिन हो क्या रहा है कि हम बाहर हमारे जो आज के हुकमरान है वो बाहर मुल्कों में जाते हैं बड़ी भीड़ी कटा करते हैं वो एक मीडिया एड़टीजमेंट होता है एक मेनेजमेंट होता है और ये कहा जाता है कि भारत का नाम बहुत आगे बढ़ रहा है लेकिन हकीकत ऐसी नहीं है इन सब बातों को समझना चाहिए जो कि खुद को अपने आपको रास्टवादी सरकार कहती है वो खुद कहती है कि मुल्क का बला है वो सबसे उपर है तो क्यों ये मुल्क का नुकस कर रही है आखो के आशुआ कोशिश सरंशार कुछ लोग होते हैं जिसकी आख में सुर का बाल हो कैसे सरंशार हो जो किताब मुकंदस को ना मानता हो कागस का तुक्रा समझता हो हर रोज बदलना मंगता हो बिल्दिंग्स बना रहा है पार्लिमेंट की दुबारा सीट सित्थी रखे हुई है कि लोगों को शक है कि कॉंस्टूशन का क्या करेगा आगे किते अपने लोग नाएगा क्या करेगा आगे पार्लिमेंट रहेगी भी हमारे जैसे लोग जाते थे कहते थे कि अमरीका से क्या चीन से हुमन राइट्स की तवज्जव देके उनको हुमन राइट्स लिंक्ड ट्रेड ट्रीटीज करते हैं हिंदुस्तान देश से नहीं करते पाकिस्तान से नहीं करते क्या बजाए अमरीका के पास भी इसका कोई ज डामेंशन है क्या हिंदुस्तान की एकॉनमी के फराक आएगा यकीन राएगा क्यों भी आएगा हम सरफ खरीट तो रही सकते हैं को बेचना भी है और मगर आज की सरकार सोचती है कि वो कल की बात है आज की बात निया कल देख लेंगे हम कल कुछ और कर देंगे बलकर उल्टा क कर रहे हैं साउथ एशिया में चाइना के लिए आपने कहके अमरीका को आस्ट्रेलिया को जपान को इखटा करके अरेविन सी में इंडियन ओशन में आप तमाशा कर सकते हैं मगर साउथ एशिया में भी जो आपके देश हैं उनसे आपके तालुकात अच्छे नहीं है और उ करता है उनको पाकिस्तान नेजर करके को कुछ भी कर जगता है चाइना में कुछ भी होता है तो हमारे नौर्दीज के बिचारे बच्चे बैंगलोर जैसे देश में शाहर में पिड़ जाते हैं क्योंकि उनकी शकल शैद चाइनीज दूर से लगती हो इसी तरीके से बंगला में बिहार में तक में भी औरिशा तक में भी कितने लोगों के ओपर सताव किया है तो यहां पर तो सरकार यह है कि इंटरनेशनल अरेना में जो हो रहा है उसको भी अपने देश्वासियों के ओपर उल्टा लगा रही है तो इसके अंदर में एक दूसरी बात अपने बहुत अहम की है यह कफ तक चलेगा प्रेशर कुकर में हमेशा लोग कहते हैं सरकारे भी कहती हैं कोट्स भी कहता है कि प्रेशर कुकर मार ना बनने दो उसके अंदर हमेशा सेफटी बॉल रॉक करी फट ना जाए प्रेशर कुकर सिच्वेशन आ रही है और काफी हद तक है आप जब वह अपनी पॉलिस को उदाई दे रही है कि किसानों को जाने तो कि धूसी सरकार कहती है कि किसान, को अमने जाने देंगे जब इंटर्णल ऐसी एक सिविल टेंशन आ रहा है तो प्रेशर कुकर में किता न दबावे खतरनाग दबावे खतरनाग दबावे फेडरलिज्म का जो आज हो रही है जरजरता उसका जो सुपर स्ट्रक्चर है उसका जो ताम ज्ञाम है उसके अंदर जो सरीये वो किस तरीके से काप रहे हैं यहीं जो समझदार है उसी को उसकी जनाट सुनाई दे रही है वाकर लोग समझे सब ठीक है बाबा साब अमबेटकर ने भी यह बात कही है कि किसी भी डिमॉक्रसी में गौवर्मेंट भले ही मेजोरिटी वोट से बन जाती है क्योंकि हमारे पास अभी इस से से बेहतर कोई मतबादी लोग कोई अल्टरनेटिव नहीं है मिसाल के तोर पर अगर सौ सीच है तो जिसने 51 परसेंट प्लस उन उसकी सरकार बना लिए जिन लोगोंने 41 परसेंट 49 परसेंट जिन्होंने वोट किये हैं उनके भी बातों को मानना बहुत ही जरूरी है और इसी लिए अमबेट कर कह रहे हैं 1942 में उनका लेक्चर है और मैं बार बार इस बात को कहता हूं कि मैजॉरेटी गॉवर्मेंट जो होती है वो मैजॉरिटेरियन इजन से अलग होती है मैजॉरेटी गॉवर्मेंट का मतलब यह है कि चलिए 50% प्लस वन सीट सापी आगई आपने सरकार बना ली लेकिन जब आप पॉलिसी बनाएंगे तो उसमें तमाम तबके को लेके उनकी बातों को सुनेंगे उनके रेपरजेंटेटीव से आप सलाव और मश्वरा करेंगे लेकिन आप देखिए सर कितना मतलब अफसोस की बात है कि अगर आप दलित समुदाय के अंदर में चले जाएए तो यह कुछ अपने एक दो नाम नहाद दलित नेता बना लिया है मुस्लिम समाथ सभी उन्हों ने एक-दो अपने नाम नहाद लोहों को ले लिया है इनको लगता है कि यह जोकर को जमा करके यह सरकार को अगे चला पाएंगे लेकिन मैं बार-बार इस बात को कहता हूँ कि अंबेटकर has given up direction some 50 years back, 60 years back कि भाई देखो कानून कितना भी बेहतर हो जाए, जब तक सारे समुदाय के लोगों को तुम साथ लेके नहीं चलोगे तब तक कानून का निफास बेहतर तरीके से नहीं हो पाएगा American political scientist एक Andrew Lesbert है, उन्होंने बहुत सारी democracy के मताला किया है और उन्होंने कहा है कि जिस democracy में लोगों की भागदारी को यकीनी बनाया जाता है जहाँ पे consensus से काम होता है, जहाँ पे constitutional democracy होती है, जहाँ पे भागदारी होती है इतिफाद होता है, इतिफाद से काम किया जाता है, वहाँ पे stability ज्यादा होती है क्योंकि आपके जो वसायल है, आपके resources है और law and order पे खर्च नहोंके ये लोगों की, आम लोगों की तरकी पे खर्च होती है लेकिन मैं ये बात बार बार कह रहा हूँ, हमारी क्या विसाथ है, हमारी कौन सी आवास की ताकत है लेकिन एक अच्छा हुक्मरान वही होता है, जो सुनता है सब की बात की लेकिन आज कल इस मुलक के अंदर में अगर उनके मुताबिक अगर सूर में सूर मिला के अगर आपने नहीं बोला तो कब आपके ओपर देश दुरों के मुकदमा लग जाएंगे कब आपके ऊपर कौन सा काला कानून लगा दिया जाएगा डॉक्टर कफील खान को देखिए जो अलिगड मुस्लिम इनुवर्सिटी में इतने बेहतरीन डॉक्टर एक तकरीर दे रहे हैं एक स्पीच दे रहे हैं और उसको एग्सक्यूटिव पुलिस किस तरह से उसका इस्त कि तबके के नवजों पे आप अपना हाथ रखते हैं उनकी दिल की आवाज आप सुनते हैं उनके अंदर में किस तरह की बेचैनी है और हम लोग कैसे डेमोक्रेटिक वाइस को मजबूत कर सकते हैं इस देश को बचाना हमारे लिए जादा आहम है हम लोगों को उन सक्तियों को नफरत अंगेज जो ताक्ते हैं उनको बाहर करनी होगी तो कुछ आप अपने मुसाहिदे अपने तजर्बे से बताइए कि हम लोग इस मुश्किल की घड़ी में कैसे हम इसका मुकाबला करें और एक तरह का जो विस्वास की कमी हो रही है मैजॉरिटी कॉमूनिटी और म मेरी भी हालत वही है जो डॉक्टर जॉन दयाल की है तो हम लोग कैसे जो वंकित लोग कैसे एक तरह से एक इतहाद पाइदा करें और अपनी अपनी आप में एक दोस्ती भाईचारे को बढ़ाएं जिसको तोड़ने के लिए दीन रात कोशी सूपर से हो रही है यह देश हमारा है इसमें तो कोई दोराय नहीं है पार्लेमेंट डिमोक्रसी की जो मदर कहला जाती है इंग्लिस्तान महां की ओपोजिशन को लॉयल ओपोजिशन कहते है क्योंकि वो देश दोई ओपोजिशन नहीं है वोट कम मिलें ओपोजिशन में आभी मगर देश के प् प्रदान मंत्री है और मंत्रियों ये कानून और ये डिमोक्रिसी का एक फर्जी नहीं है इसके में डिमोक्रिसी होई नहीं सकती है डिमोक्रिसी में रूलिंग पार्टी और ऑपोजिशन पार्टी दो पार्टी नहीं है एक तरीके से एक है कि एक आज कल राज करें कि मंत्रिय क्युंगे दूसरी है उतनी ही लोयन है उसकी भी देश के पती उतनी शुद्दा है गरीब के लिए उसमें उतनी हुski नहीं करती है वह यह परक मेरा ख्याल है मोधी साहब और उनकी जो राजनीति वो नहीं समझ पाते हैं वो समझते हैं कि उनको देवी शक्ति से राज करने की चमता मिली है और बाकि सब लोग विदेशी हैं आदमी ही नहीं है आपके सकते हैं निगाह में मगर यह नजरिया चलता नहीं है क्योंकि कॉंट्रडिक्शन्स पार्टी में भी आते हैं अविशा भी बाइदेवे अपने आपको किसान कहते हैं आज मेरा ख्याल है भाजापय के अंदर भी थोड़ी तिलमिलाट है वो जानते हैं कि जब बाकी लोगों के उपर अत्याचार इस दब्स हो गया और इनके अब शक है कि अग्रा दौर जो इनकी ऑपोजिशन में आएगा अंदूरी नहीं आएगा तो हमारे खिलाब भी आट कर सकते हैं आप सोचिए मैं बहुत छोटी सी बात करता हूं इंदरा गांदी ने अमर्जंसी लाए उसके अंदर आरेस को भी बंद किया सीपियों को भी बंद किया लड इंदर इंदर आप इंदर आप इंदर आप इंदर करना है आप आज की तारीक में कहना मुश्किल है कि यह जो दो तीन लोग राज कर रहे हैं यह अपने आपको किस तरीके से किसको सूचते हैं कि कौल हमारे खिलाब है आप यह सोची कि इनको बहुत कई सद्में मिल चुके हैं शिप्षेना का सद्मा छोटा सद्मा नहीं है शिप्षेना जब भाजा पस हैला हुई हम उसकी बात का पूरी एहमत नहीं समझ पा रहे हैं हिंदुत्व पर लड़ने वा है उसका जो रिबेलना पावर के ओपर रिबेलने वो इनको उसने काफी बड़ा चपर इत्मारा उससे अभी अभी भी जिला रहे हैं तो किस तरीके से हमारे उपर अप्डायत आता है कि एक बात तो है कि हम एक दूसरे से इस वकत ना लड़े हमको देखना है एक्तम अर्ज कौन है 37 डार में opposition आप सोचिए Pvd में में क्या क्या जीज़् कॉमन है यह आधी निक्र पहांता है पुրी पेंटी पहेंते लाल कं街 काली कंव इस पहेंते एक मास्क खाता है गाव भागता है एक गांधी का खुनी है दूसरा गांधी को opposition करता था में गांधी का कुमी नहीं था क्या कॉमन था मगर एक common cause के उपर उपर इकट आए एक common call के उपर इकट आए और इंद्रा गांधी जैसे powerful को भी एमर्जेंसी कम करनी पड़ी हटानी पड़ी एलेक्शन आना पड़ा हारी दुबारा आई उसकी अलग वजा है मगर हारी और बुरी तरह हारी साथ दुनिया में कहते हैं जीती ही पगार को वहां पर पी आप देखेंगे तो इश्यूस फरक हो गए थे हमको अब बिहार में हमने देखा ओपोजिशन इखटी हुई और अगर वाजापार और नितिज जीते तो दाथ की खाल से जीते हैं हार भी सकते थे तो वहां पर मौका था हाथ चला गया कोई बात यह रोनी की बात नहीं है बंगाल आ रहा है किर रहा आएगा दक्षिन के और प्रांथ आ रहे है और फिर बाद में तो यूपी आएगा ही ना आज नहीं तो कल बढ़ी कोशिक की जा रही है वहां पे जिस तरह पॉलराइस के जा रहे हैं शादेख के ओपर प्रॉरा इसके ओपर हंदूस्तान में की लागी प्यार कि उपर अप्लो tyre शिरी फरा तो करपि तरफ यह तहरी यू पविजु भावरा तो अपने इते तो गंगा हो बूना हो के रहेगा में हमारा तुम्हारा उस गानों की उपड़ यहां पर यह प्यारा रख Czechopard आ कर रहे हैं कोई जानता नहीं है किसके उपर कब आ जाएगा यह जो बेहुद़ापन आ ग刃 राजनीती में इससे पता लग जाता है कि कि किस्यार आ गई है हमारे राजाओं में जो राजनीती का भी उदपन है यह प्रारिमेंटरी डिमाक्रसी से इसका दूर तूर तक लेना द आपने चीजे बहुत देखी और मेरे पास बहुत सवाल इसलिए बहुत जल्दी बहुत सारे सवाल इसके बहुत सब्सक्राइब आपको चल रहा है कि यह जो चल रहा है जोर जबर्दस्ती का जो राज चल रहा है क्या हम लोगों को और वेट करना पड़ेगा कि इसके सामने आने लगें कोवेड़ कोवड़ेक्शन आने शुरू हो गए मैंने बता है सबसे बड़ा कोउलिक्शन होता है यह कि भी दोस्ता आपको काथ चौड़ेंगे वह हाथ चोड़ना मांगते इस वाच देवर वजह भज़दे हैं बत बद बहुत रहेगा उसका पार रहेगा उसके बाद हमा अंदर घरीब मैं पता नहीं कैसे वोट दिया यह जिस तरीकिस उसकी रोजी रोती चेली छीन ले गया है कितने लोग कि अरे सरकार बताती नहीं है क्योंके लाशों के चoughing किया लेकर oh no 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 no, जैसे कभी हमको पिंदुस्तान पता नहीं लगता था भूग से कितने मरते हैं यह डियाबिटीस से कितने मरते हैं उसके कोई फिगर होती दी थी क्यूंके कौन रॉलाएगा लाशों की चेक कौन करेगा पॉस्पार्टम कौन करेगा यह जो आया और इसकी जो एक तरीक से इसक से एक ओल ग्रॉप एक रॉस चोटे फामर से लेके लेकर प्रकाश बादल तक जाट से लेके दलित फामर तक माजिलाइस्ट पामर तक ट्राइबल सक यह जो एक यूल्टि आई है यह कटिंगे करॉस पार्टी राइन यह बड़ी सेमिनल बहुत अंदूरी गहरी यूनिटी है यह किस तरीके से आगे भाग लेगी सरकार इसको कुचलने का कैश अर्द्र करेगी अभी तक तो सामदाम डंड वेद अभी तक चला लिए क्योंकि किसान के पास समय है और खासका दिल्ली यूपी का किसान क्योंकि घर के पास है वो बुका भी नहीं बनेगा तक्षिन भा है और इसको पुलिस से फॉस से डाया डराया नहीं जा पाएगा यह किस तरीके से अगले कुछ दिनों में आता है इससे हमको पहला इंडिकेशन मिलेगा क्योंकि इसके दिमाग हटाने के लिए यह लेव जिहाद यह अगरम-चरण यूपी में यह लोग कर रहे हैं वगरा कर दें तो मेरा ख्याल है कि शुरुवात हो चुकी है कि दोसो चौबीस अभी दूर है मगर उससे पहले तो शुरुवात हो चुकी है लेकिन यह भी तो है मतलब अगर हम अगर दिल की बात करें कि जब तक आप opportunities को और सर को मौके को हासिल करने के लिए मेहनत नहीं करते हैं तब तक आपको औसर और बिजय नहीं मिलती है जैसे जैसे कहते हैं फेट फेवर्स दफ ब्रेव फ़र्चुन फेवर्स दब्रेव जो घोड़े पे सवारी करता है उसी को वही जंग जित सकता है लेकिन जो हमारे oppositions पार्टी जो है उनके अंदर में जिनको हम कहते हैं कि सेक पास एक एजेंडा है उनके पास एक आइडियोलजी है उनके पास एक सपना है इन लोगों के पास क्या है आप ऐसमें जगड रहे हैं इनके अंदर में परिवारबाद है यह लोग भी सौफ्ट हिंदुत्वा करते हैं तो आपने तो सेकुलर पार्टी उसको बहुत दिनों स उसे देखा है तो क्या से कुलर पार्टियां सही में सुस्त हो गई है या पिर यूंब कर रही हे और उनकी कामों को मीडिया जखा नहीं रह CM एक एक पार को जान उच्छ के पाल कर रहा है। उनके पास माँ है जैसे कह सकते है फिल वाले कहते हैं लो उनके पास माँ है और आज की माँ हिंदुस्तान का गरीब आपने देखा बिहार में यहां पर कास्ट बहुत बड़ा रोल प्रेर करती है और जिसकी वज़ा से पिछली बारी इस बारी नहीं इसके पहले थोड़ी सी म पर यह देखा कि अब तो ब्यार में मनमानी नहीं कर पाएंगे डर गया तोड़े बहुत आगे किस तरीके से खेलते हैं बंगाल में खास कर उससे हमको इंडिकेशन मिलेगी कि कुछ सबक सीखें के नहीं सीखें यह कहना ऐसान है क्योंकि कोई भी जब देखिए मैं पचास स जादा हो गए मेरे को अख़र नभी सी करते हुए मैं देखता तरह हूं कि जब एंटी कॉंगरेसिस्ट वाता था तो पार्टी जूपोजिशन की रहे विंग अम एंटी कॉंगरेसिटर अब कोंगरेस आपकर सकते हैं वह कहीं को पर साथ रखती है जो कि पूरानी एंटी जैसे कि उरिस्सा वहां पर नवीन पठना है कि उसका राज चलता रहे लोग सभा में और पाकी जगा पर वो मोधी का साथ देता है दोनों तेलगू समाज तेलंगना और आंद्र कट पाएगे मल जाएगे को हराने के लिए बाजापकर सपोट करते हैं तमिलाड यह जो पार्टीज हैं जो आज बाजापका सपोर्ट कर रही हैं अगर कल इन में थोड़ी सी अकल आदि में उनके ओपर कामशाद चल भी रहा हूं तो इतना ऐसा नहीं रहेगा बाजापकर लिए और जैसे मैंने का बाजापा में भी एक डिविशन है बाजापा में ही अबित वाह हम बाजापका आसे की को आम जनता समझ नहीं पाती है यह पार्टी पालिक्स में कौम आम जनता की समझ में नहीं हो रही है और जो मीडिया है कि इसको आधकर गोधी मीडिया कहते हैं और अंबानी मीडिया कहते हैं तक्रिमत सभी आरे हैं हम आज कल इंटरनेट को भी कह सकते हैं कि उसके ओपर जो बिजली आ रही है PCS, दिल्ली में तो अंबानी की वजह से आरही है, कल बनत करते, ج्यो सब से जाता सस्ता है, पूरे गड किसे मोनोपलाइस कर लिया है कि अगर कल जी ओप कहा दे कि मैं नहीं दूँगा तो सारे मोबाइन फॉल में इतना तहीं किसे आदी गंटे के लिए गंटे के लिए ठप हो जाएंगे एक खतरनाक चीज़े जो हैं यह एक दूसरा अंदाजा करती है मगार इसकी वजह से शायद आम जन्ता तक पता नहीं चल पा रहा है हमको भी नहीं पता चल पा रहा है कि आम जन्ता के दिल में क्या उबार है क्या उबाला रहा है उसके पेट के अंदर क्या वो पनप्रा है यह मेरा कहले अगले गयरा बारा महीने मेरे एक साल में आएगा क्योंकि यह बात और मैंक्ता वैक्सीन आने के बाद भी एक साल लगेगा वैक्सीन को पुरा असर देने में लेकिन सर मैं यह कह रहा था सर्थ थोड़ा सवाल को मैं यह सोच रहा था आपसे कि देखिए हम लोगों के सामने भी सवाल पूछा जाता है और बहुत सारे सवाल लोगों के दिलों में दबे अगलिया नहीं तो यह चलता है और जो बताईए कि जो वोट उनके पास तो नहीं है वोट करते हैं लेकिन उन्होंने दलीतों के खास वर को अपने साथ कर लिया है लोग तो यह कह रहे हैं कि मुसल्मानों में भी एक खास सेक्ट को थोड़े बहुत को अपने साथ कर लिया है इसाईयों के बीच में लोग कहते हैं पता नहीं आप मुझे करेक्ट कीजेगा आप ज्यादा जानते हैं कि कैथलिक चर्च में भी जो कुछ लोग जो उंची सोच के जो लोग है उनको भी अपने तरफ केरला के अंदर में उनको अपनी तरफ लाजनी की कोशिश करते हैं तो उनका सोचल बेस बढ़ रहा है पाउजूद इसके उनका पूरा का पूरा जो एजन्डा है वो मनुवाद पर है वो बराबरी पर नहीं है वो हिंसा पर है और इधर के लोगों का जो पूरा का पूरा जो एजन्डा है वो भाईचारे पर है लेकिन वो काम्याब कैसे हो पार को जो आज के भले के लिए अपने कौम को बेशते हैं वो ऐसे रुख तो होती है ना इसा मसी को भी सूली पिटड़ाने के लिए यहोद्यों में तो नहीं उसी के साथ नहीं किया था जुड़ा सिसकारियत ने चड़वाया था मगर दूसरी बात ये भी है कि आप सोचते हैं कि लोग दार्मिक नहीं है क्या शायर इट भी बेज़ते हों मगर वाज़ाब के खिलाव भी काम कर सकते हैं मैंना आंध्रा करबाद की तरिगाना की बात थी वहाँ पर लोकल तो वाज़ाबा को वोट नहीं मिला ना हाइदरबाद में मिला क्योंकि वहां पर मुसलमानों के ख नहीं है और वाज़ाबा सब जगा कर रहा है ऐसा भी नहीं है तिल्सिम जोड़कर गिंतियां जोड़कर तुक्रे तुक्रे जोड़कर जीत लेता है सीटे मगर कल क्या होगा अगर हवा फैलती है कि या आदमी हारने वाला है या खुदाला खास्ता लीडर्शिप स्ट्रग तो क्या अगला बाजा पर लेता इस तरीके से लोगों को जमा कर पाएगा तो पैसे का तो रोल होता है और हम मुझे यह भी पता है कि उगते हुए सूरज को सब लोग सलाम करते हैं इस बात से मैं पूरी तरह से आपके साथ इत्तफाक जाहिर कर रहा हूं लेकिन मैं कह रहा उनकी तरफ से नहीं देखने के बाद कहींने कहीं मायूसी है इस बात से आप भी पुरी तरह से इंकार नहीं कर सकते हैं आप देखिए कि आज मुसल्मान नौजवानों को जिस तरह से गिरफ्तार कर लिया जाता है जिस तरह से उनको उपर हमले हो जाते हैं कितने secular leader होते हु इसलामिया में एक नौजवान थे, जो कि एक समाजीक इंसाफ की पार्टी वियार के थी, उसके साथ से जुड़े हुए थे, उनको गलत केसोज में उनको जेल में डाल दिया गया, आठ नौ महीने से वो जेल में हैं और आज तक उनके साथ कम से कम उसके जो बड़े में उनके साथ खड़े नहीं हो पाएं, तो उनके दिलों में कहीं ने कहीं ये दर्द होता है, उनको लगता है, अरे मुसल्मान क्या है, हम तो समपरदाइब टाक्तों के खिलाफ लड़ेंगे, तो ऐसे ही भोट देदेगा, इसाई क्या है, हम तो बीजेपी का भूत दिखाए तो हमारे साथ आहीं जाएगा, ये जो सूच है, वो कहीं ने कहीं उनके अंदर में अलगावाद, अगर नहीं कहें, तो ज़रूर पैदा करता है, और ये बड़ी खतरनाक चीज़ है, और इसको हमको रोकना पड़ेगा, और उनहीं की आइजलोजी में, मैं तो टोक न मगता हूं, कि ये शैद मेरा कहला है, कुछ आद्धी हो जाएगी कहना, कि हम लोगों के दिल में जो दुख होता है, जब हम जानते हैं, कदावर लोग हमारे साथ नहीं खड़े, कॉंग्रेस पार्टी, राजीव गांधी, सोजया गांधी, इमन महुन सिंग, बागी लोग चाद हमारे आवाज में आवाज बिलाके नहीं बोल रहे हमारे लिए जेल नहीं जारे, दिल में दुख होता है, मगर उसकी वज़ा से इतनी दूर चले जाएंगे हम, ये कहना, मेरा कहना हलत होगा. सर, मैं दूर जाने की बात नहीं कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि जब सरजरी होगी, मतलब दिल से मैं कह रहा हूँ, हमारे सारे दोस्तों सरजरी होगी, तो कहीं ने कहीं आवाज, हमारी भी आवाज भी वहां तक पहुंचनी चाहिए, कि हम सेकुलर जमात को ही वोट देत आप हमारे कस्मेरी भाईयों के साथ खड़ा नहीं होते हैं गेम जो है उपर से ऐसा गेम जो दक्षिर पंती ताकते हैं ऐसा गेम का जो रूल सेट कर देती हैं इनको वंचित तब कोई के सवालों को मरकज में डालना चाहिए लेकिन होता क्या है यह सौफ्ट हिंदुत्वा के नव पतिशक बात नाजिन совсем deuxième सौफ्ट हिंदुत्व के अपनी एक मियाद है अपनी एक हाद है उसके आगे तो सौफ्ट हिंदुत्वा नहीं कर पाएगी सौफ्ट हिंदुत्वा दलित पर नहीं चलेगा सौफ्ट हिंदुत्वा उनी पर चलेगा जह पेसलामफ पॉब में आम आदमी की आम जरूरत थे उसके पीट की जरूरत इसके बच्चों की जरूरत दरम से बहुत दूर उन जरूरतों के ओपर common minimum program बनाना चाहिए और बनेगा कि को उसके बेना लडाई नहीं हो पाएगी यह नहीं हो पाएगी कि मंदिर बनेगा यह मंदिर बनेगा और कौन उसके साथ है और जो ब्राम के साथ नहीं है घद्दार है बनेगा कि कौन हमको रोटी दिलाना दवाई दिलाना कोविट के ट्राइबल्स की जो उनकी जमीन के अंदर जर्व जमीन जल उन इश्यूस के उपर अड़ाई जो है और तब ही मैं दुबारा एक बात कहना में रहाता है कि यह जो बहुत हमको हलकी सी जो जलब दिखाई दिये किसान एक ताम में और कोविट के बावजूद कोविट के काले का किरुट के बावजूद एक तरीका से जो उनिटी धर रोड़ी बहुत दिखाई दिये उसको हमको एक तरीके से संजो के रखना है उन लोगों को हमेशा शर्मिंदा नहीं करना है कि आप यह नीं कर रहें अप यह नहीं कर देडिए उनको एक मौहर बनाना है जिसमें वह भा पदेख करना है विए विए पड़ियों का मुकाबला कर पाए उनको टराना नहीं करना मुझे एक दूसरे से भी एक जैफ में लगें गो common करना है मुस्लमान की पार्टिशार में बता जीता हूं चाह मुसलमान उंच यूज, उसको secular लोग ही बचा पाएगी कोई मुसलमन पार्टी मुसलमानों को नी बचा पाएगी कोई एसाई पार्टी, कोई केरला का politician हमको नी बचा पाएगा जहां पर हम पर सताव है है कि अबर नहीं कर दो साथ है से क्यूलेटी मैज요 हुआथ हुआ हुआ हूआ नहीं थैब थैंlle कि में एसावी पैता हुबा मगर हम लोग सेक्लुर्ट पैता हुए है और हम जो समाज है कि वो हमारी saw के रंग से हमारी दํस्वान से रब में हमारा जनर मुग है उनसे अलग है वहाँ पर हमारा भी उतना हे हम जाता है उतने फर्स का है कि हम दूश्रों को सब्सार ना करें फृदर डिवाइड ना करें पर टुल्व फरक दॉसे करें तो आप यह कह रहे हैं जी दोस्तों डॉक्टर जॉन दयाल सहब यह कहरें जैसा कि मैं समझ पाया हूं कि हमें आलोचना, तनकीद, क्रिटिसीजम करने से कोई नहीं रोक राइस्टेकुलर पार्टियों को और हमें उनका अंदभक्त नहीं बनना चाहिए लेकिन मौके को देखते हुए, बड़े गोल को देखते हुए, हमें मौके की नजाकत को देखते हुए, सर को बहुत अच्छी करनी पड़ेगी, एक और सवाल है, सर, खासकर नौजवान जो हमारे दोस्त हैं, वो इस सवाल का हल आप जैसे तजर्वेकार और तज्जियाकार से सुनना चाहते हैं, कि कुछ पार्टियां जो हैं, जो हैदराबाद से आई हुई हैं, वो बहुत इलाकों में एलेक्शन्स लड़ चुकी है, लड़ रही हैं, उसका कहना यह है, हैदराबाद की पार्टी का कहना यह है, कि हमें कोई एलेक्शन्स लड़ने से रोक नहीं सकता है, यह हमारा जुमूरी हक है, और दूसरी तरफ जो सेकुलर खेमा अपने आपको कह रहा है, कि यह साहब एलेक्शन्स को यह भी देखना है, कि हमारा बड़ा गोल है, वो हमारी आँकों से दूर न चला जाए, इस नाजुत मौके पर आप अपने तजर्बे, अपने अन्वाव से हम लोगों की क्या रहनुमाई करना चाहिए, चाहे ओवेसी हो या पासवाल हो, क्योंकि मेरे को नाम लेने से क्या उनको इलेक्शन लड़ने का हक है, यकीन है और असाम की पार्टी को भी हक है, और अकाली दल को भी हक है, और बाकी सम को हक है, मगर उनको देखना है कि जब आप मगरमच के उपर बैठते हैं, या जो चड़िया मगरमच के दांत में से कीड़े और सड़ावा गोष्ट निकालती हैं, उनको बड़े दियान रखना पड़ेगा, कि मगरमच ने अगर मुझ बंद कर लिया तो हमारा क्या होगा, मगरमच ने गोता लगा लिया तो हमारा क्या होगा, और मेरा ख्याल है, जब तक ये देखती हैं कि मगरमच चिछले पानी में है, जब तक ये देखत से फिशिंग करती है मुसल्मान की हमायद भी करती है मगर ये भी देखती रहती है कि मुसल्मान की हमायद दी ना जीते है दलित की हमायद भी रखती है दलित की नुमायद की भी करने का दावा रखती है मगर ये भी देखती रहती है कि दलित के असले नुमायदे ना जीत मकर जैसे मैं नाक से जादा पानी ऊपर आ जाता है, तब आज है, तब सबसे बड़ी बात तब वोटर क्या सुचता है, मैं आपको बता हूँ, सततर में जब जर्नल इलेक्शन हुआ था, एमर्जेंसी बंगी हुई थी अभी, एमर्जेंसी कम हुई थी, मैं कि इंद्रा गांधी का रास्ता, इलेक्शन इंद्रा गांधी करा रही थी, अगर उस दिन, लोग वोटिंग चेंबर के अंदर जाके वोट नहीं दे रहते, छुपके वोट नहीं दे रहते, खुलेयां सड़क पर पेपर लिया, स्टैंप लगाया, सबों को दिखाया और डाला, डर की नाम की चीज़ चली नहीं थी, क्योंको पता था, कि आज नहीं किय हम नहीं है, तो फिर, साथ साल, सतर साल क्या, कॉंस्ट्यूशन जला दी जाएगी, खतब हो जाएगी, ऐसा मौका, फिर हम में सोच रहे हैं, कि कल से लेके और दोसो चौबिस के बीच में, फिर वोज मौका आ रहा है हमारे पार, और हमको फिर खल्याप होकर बोट देना इन्होंने अंग्रेजी पत्र का हिरता में मतलब वक्त गुजा रहा है, लेकिन मुझे लग रहा है कि जितनी फसी हिंदुस्तानी या उदू आज जौन द्याल साब बोल रहे हैं, और जिस तरह से मुहाबरों का बहतरीन इंतखाब कर रहे हैं यहां पे, मुझे भी बहुत क तब के तबकात हैं, खासकर हमारे रामपुनियानी साहब दो दिन कबल हम लोगों से बात करने के लिए इसी फेस्टूप लाइब में आये थे, तो उन्होंने काया कि हम चार गुरुप को, चार सोसल गुरुप को हम मतलब मान रहे हैं कि वो माइनोरिटी हैं और पूल देना चाह रहे है, मान लेजे कोई हमारा दलित भाई आपकी बात सुन रहा है, तो उनके लिए आप क्या कहना चाहिएंगे, जो आजकल हांतरस केस के बाद जिस तरह से उनके अंदर में बेचैनी है, और जिस तरह से उनको हर तरह से उनके लिए कोई सरकार कुछ काम कर रही है और बाबा साब आम बेट कर ओपर माला और फूल चड़ाने में सबसे आगे आगे रहती है और उनका इस्तमाल जो है मुसलमानों के खिलाब करती है तो इसमें दलित हमारे जो समुदाये हैं उनके इंसानी हुकूक और उनके लिए आपका क्या पैगाम है जरा उनको आप बता दीजिए राम मेरे बहुत अजीज दोस्ते हैं उनके चार तक्रे बता है मैं पांचो तफका इसमें चोड़ना मंगता हूं वो पड़ा लिखा जो इन चारों समुदों में नहीं आ रहा है वो पड़ा लिखा जहीन तपका जो हिंदुस्तान के फ्यूचर के बारे में सुचता है अपने बच्चों के बच्चों के जिन्दकी के बारे में सुचता है वो जानता है कि कोई भी बादशा की एक राज की एक हद होती है उसके बात क्या होगा जहरा राज का बोतिया पांच सार में बोया है पचास सार लग जाएंगे उसको जमीर में से निकाल ल को हिंदुस्तान के सेक्यूलर पड़े लिखे लोगों को प्रोफेसर को डिप्रमैट्स को बताना पढ़ेगा हो क्या रहा है हमारा दर्द क्या है उनको समझाना पढ़ेगा वो सोच रहे हैं सब ठीक है उनको जगाना पढ़ेगा यह मैं कैके बात करता हूँ चालों के ओपर दलित को हम कैसे समझाएंगे, बहुत एहन दपका है, दक्षिन का दलित, गुज्रात राजिस्थान का दलित, उत्तर भारत का पहाड़ों का दलित, बिहार का दलित, और नौर्डिस में दलित होता नहीं है, ये दलितों को किस तरीके से बाटला जा रहा है, तो राजिदी के दूसरे इनको हर जगह, इनको बता जाना के तुबारा दुश्मन कोषण है, और इसमें, दलित और ट्राइबल्स को आपस पे राया गिया है, उत्तर प्रदेश के कई भागों में, दलित और मुसल focus पे राया गिया है हमने 84 में भी देखा था किस तरीके से दलित को जो खुद कटावा था उसको सिक्कों के खिलाब लड़वा दिया दलित को बताना पड़ेगा हमको कि आपके उपर मनु का जो अंकुष था वो कॉर्परेट राज में संथ मनु संथ अदानी संथ अंबानी यह जो नया मनु आदाया है जिसके अंदर आप काउस लॉटर का बिल देखें तो चम्रे की पूरी जिंद्गी खतम हो गया है उसका पूरा ट्रेट खतम हो गया है जो हमेशा प्रोटेक्शन जो था कानून का कॉस्ट्युशन का जलित के उपर उसका किसता इरोजन किया गया है प्रमिश्म के उपर प्रीट सेक्टर किस तरीकसे खढ़ा हो जाता एक कै कोई खुदेना नहीं है डलित को जड़ह हम एक तरीकएं से थोड़ासा माशसिंग कire देगे उसको एक economy के बारे में जाता समझाएंगे तो उसके अंदर भी एक एक नया एक ही करणा आएगा ट्राइबल स्कर्ड मेरा कहले आज़ी तारीक में सबसे जहीन दिमाग है क्योंकि उनको खोना है उनके वो अपने चोर को जिसे सेंद लगाई है बड़े साफ देख पारे हैं उनके पहार उनके जंगर उनका पानी उनकी खाने किस तरीक चजोड नी जा लिए उनकी आँखों क हैं आप दलित आपको चिनना ममते हैं उनको मेरा कहना सबसे एजी यूनिटी है और यह आप सोच सकते हैं कि बंगाल के 24 परगना से लेके गुजरात के भी भी लांचल तक यह बड़ा बेल्ट है जो जिसने बहुत चीज़ें देखी हैं अपने आंकों साफ बहुत बड़े को रोका हैं वहाँ पर बहुत ऐसानी से मिला के लेकर नहीं जाहरती आ सकती है दक्षिन भारत देश इनके उपर हिंदी के उपर एक इश्यू है वह बहुत बड़ा तबका हो भी सी और दलित हैं वह शेहत उतर भारत के दलित के जो उनकिया अंदर जो एक टैनिक कीसी जो टर्स्टोन है वह दक्षिन में तनिया हैं मकर कास्टरिजम दक्षिन में उत्तर से कम नहीं है बिहार से कम तर्मिलनाश्ट वरुर्ष और आंधरा कटा ही नहीं है वहाँ का दलिट भी बड़ा सताया जाता है बड़े लोगों से उची जात से अपने आपको उची जात कहते हैं वह श्राश नहीं करता है दलिट और ट्राइबल की एकता वर्किन ख्लास के साथ लैंडलेस लेबर के साथ लोगर पेजेंटरी के साथ बहुत बड़ा फोर्स है और इसको एक इंटेलेक्शिड निडर्शिप मिल जाती है जिक यूदर और गुजरावत ने बता दिया आंधर ने बता दिये कि इसे अदर बहुत प्यस्जी तो ही है एक डेप्थ है इंटेलेक्टिल एक्टिविटे की डेप्थ जो 100 डिडिरीस से नहीं पर जाता ही है वो उनके अंदर भी जागूती है मेरा ख्याल है मैं इस उमर्ट में आगया हूँ सतर के बहुत पारों में कि मायूस तो होता हूँ बहुत मायूस नहीं होता हूँ क्याकि इतने मेरे पिछले पचास साल में अपने हांकों के सामने देखा है कि जब हम सोचे थे कि ट्रक तो रुखने वाला नहीं है देखा कि उसका पंचर हो गया ट्रक उलेट गया बड़े-बड़े पोलिटिकल फोर्स उलेट जाते हैं यह मेरा ख्याल है समय भी बड़ा बर्वान है मगर किस तरे के से और बड़े है आपकी आवाज Cup दो गई आपकी आवाज कर आप म्यूट है म्यूट म्यूट यह हैं थो सब्सक्राएब हो घमвигाजन के बारे में भी कह सकते हैं हमको कोई बारवाला म्यूट नहीं कर सकता है म्यूट होते हैं हम अपनी गल्ती से मैं कह रहा था कि दलित मजदूर ट्राइबल एकता बहुत बड़ी एकता है और इससे बंगाल के संथाल पढ़ना से लेके कुजरात राजिस्तान के भीणवारा तक एक बहुत बड़ा तबका जो नॉर्ड और साथ को बिडिवाइट करता है पीचमें बपर है बनता है बहुत पाउफुल है इसी तरीके से दक्षिंग में लेंगवेज को लेके इतनिसिटी को लेके एक महौल जो बनता है यह बड़ा मार्मिट चीज है और इसमें बहुत फ कारगर रेकता है वो लीडर्शिप को कमपेल कर देगी घटा आने के लिए और यह मैंने एक से ज्यादा बाली पिछले पचास साल में देखा हूं जो मेरे से बुजब पत्रकार है उन्होंने सतर साल में देखा है कि जब जमीन से उफान आता है तो बड़े बड़े नेता अमीद भी है दूआ भी है कोशिश भी है और हरकत भी है सर आप आपने आप कुछ हमारे मुस्लिम माइनॉरिटी के बारे में कुछ आपको आपने कुछ नहीं बताया कुछ वो लोग भी कुछ जानना चाहते हैं अपने जी उनके दर्द को बयान की जी दर्द को मैं क्या बय मौबत में हर घर पे गया जहां पर लिंच मौब्स ने गवरक्षा के मातहथ जवान लोगों का खून किया मैंने उन विद्वाओं के उन बुजरु बापों की जो मेरी उमर और मेरे से बड़े थे आंकों में देखा है अपने हाथों में लेके उनका कांपता वश्रीर को सब्सक्राइब2000 के पार सकते हैं उन्हीं के पिटा जोग पर केस कर दिया गया है इसाई अपने घर में दूआ निमांग भारा है पांच इसाई जमा हुआते हैं। गूंडीय आर्एस के अपने साथ लोकल पत्रकार को लाते हैं पुलिस उनके साथ उनको प्रटेक्ट करने आती है उत्रप्रदेश में कही बज़ देखा कानून आ रहे हैं तो मगर सताओं तो बहुत हद तक है करने इस्लामफोबिया की दाथ हो गई है पहले गुजात में कहते थे आज इसाई कल का साइब और इसको रोटेशन करते थे आज इसाई को मारेंगे मिलवाड़ा बे कल मुसल्मानों को मारेंगे एहमद नगर परसो फिर इसाई को मारेंगे बढ़ोदा में यह जो था इसमें ह के फेरट फुटेक्षण आया है जंड लोगों my हैं एक हमको सेकुलर समाज से हमारे विंगती रेथिए निगया कॉंस्टूशन करेगा वहीं को टिपरेंड कर पाएगा यह हमारी बात रहती है और मैं रहीं चाहिए पार्टी के नियुक्त की और पशित पाएंगा और जीट आपके लिए की वज़ा से भी एक तरीके से काज़ा रगता है वोट काट के भी शायद मोदी ने मदद भी कर दिया मैं कहने सकता मगर यमूरियत के अंदर आपका रोल बहुत सीमित हो जाता है और यहां पे और भी बात है आप जाते हैं पारलिमेंट के अंदर कानूनी तोर पर फंद्रा प पाटी मिप से लालस दीके क्यों यह हमको देखना है कि यह इत्ता आदात में आने के बाद भी फंद्रा परसेंट कानूनी तोर पर आने के बाद भी तरिंट के उसमें जोश नहीं आ पा रहा है कुछ सबों के साथ चाला है अगर दलित लोबी सेकेलर लोबी के साथ वोट करती है बिना पार्टी हम कुछ के तो कमाल हो जागा पिचासी वोट तो ऐसे बढ़ गए यह कलेक्टिव ली पॉलिटिकल कॉंशिस्नेस लानी पड़ेगी और आप यह से लोगों का जवान क्यों आप है स तो समयाव के खिलाब राडिकलाइज कर पाएंगे अच्छे तरीके से राडिकल होना कोई पुरी चीज नहीं है अगर्टिकल ली उफान आएगा उसको कोई रोप निपाएगा अग्ध एग घंटा पूरा हो चुका है और जैसा आपने देखा कि जौन दयाल साब के पास मालूमात तजरबात की कोई कमी नहीं है पिछले 50 सालों से ना सिर्फ है लिख रहे हैं पढ़ रहे हैं बलकि हर जगा पे जहां पे मजलूम लोगों को जहां पे घरीब लोगों को सताया जाता है वहां पहुंचते हैं और अपनी पूरी खुबत और थाकत के साथ इन से जो बन पाड़ता है वो करते हैं और इनकी सियासत में कोई धर्म, कोई जात, कोई मज़भ का फर्क नहीं होता है मैं तो कहूंगा सर कि आपको लोग अंग्रेजी हलके में समस्ते ते कि आप अंग्रेजी ही ज्याधा जानते हैं लेकिन इस वीडियो को भी बहुत सारे लोग जब देखेंगे तो हिंदोस्तानी और उर्दु कितना बेहतर जानते हैं उनको इस बात का भी हैसास होगा और मैं आपको फिर किसी न किसी मौके से जल फिर बहुत सारी बात है, मीडिया के हवाले से बात नहीं हो पाई, इसके अलावा, और सारे जो ऑथरिटेरियरिजम पहले के दौर में था, और अभी के दौर में था, किस तरह का ऑथरिटेरियरिजम आज के दौर में, इस पर भी बात नहीं वो पाई लेकिन अगर सारे चीजों को हम समेटनी की कोशिश करेंगे तो प्याले से जो होता है जो शर्बत होता है वो निकल जाता है वो जाया हो जाता है तो मेरी तो आप आप से यही गुजारी सरे कि आप अपने इस अनुभव को आप एक ओटोबायग्राफी के तोर पे अगर इसके बारे में भी अगर आप सोचे कि इस तरह चीजों को उसको जमा की जाए इस तरह को कलम बंद किया जाए जो कि आने वाली जो जनरेशन है वो सीख सके कि कि क्या हमारे बाप दादाओं ने हमारे पहले किसी सियासदानों ने हमारा मुल्क ने क्या अच्छा किया, क्या बुरा किया, तो आपका बहुत-बहुत शुक्रिया सर, यह चीज़, हम, जो एक कारवा है, कम से कम आपने जो शुरौवात की तीप की बोले की आजादी नहीं है, tapi बोले से डर लग रहा है, तो हम लोग कम से कम जो सबकी तरफ से सर दिल की गहराई से आपका शुक्रिया दा करता हूँ थैंक यू सर शुक्रिया फुदा आफिस